नमस्कार साथियों, आज हम Tolcott Parsons को जानने का प्रयास करेंगे। Tolcott Parsons एक प्रमुख प्रकार्यवादी विचारक हैं, अमेरिकी विचारक हैं और इनकी जो पढ़ाई है, एजुकेशन है, वो यूरोप से हुई है। इससे पहले जो अमेरिकी समाजशास्त्री थे वो केवल अमेरिका में अध्ययन करके ही चीज़ों को देख रहे थे, एक्सप्लेन कर रहे थे, सामाजिक थियरी विकसित कर रहे थे। तो Parsons ने यूरोप और अमेरिका का विस्तृत दायरा लेते हुए चीज़ों को समझने का और समझाने का प्रयास किया है। तो आज हम इस क्लास में इनकी सामाजिक क्रिया का सिद्धांत, जो कि सबसे महत्वपूर्ण है, सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत, इनका AGIL मॉडल क्या है, पेटर्न वेरिएबल्स किसे कहते हैं, प्रमुख इनकी जो दस पुस्तकें हैं वो कौन-कौन सी है, पे चर्चा करेंगे। इनका जन्म उन्नीस सौ दो में अमेरिका के कोलोराडो में हुआ था और उन्नीस सौ उन्यासी में इन्होंने अपना शरीर था वो त्याग दिया था। तो पहले हम बात करते हैं कुछ बेसिक बातों पे। तो अगर हम इनके जीवन की, की बात करें तो ये संरचनात्मक प्रकार्यवादी थे। क्या थे? संरचनात्मक प्रकार्यवादी थे। और प्रकार्यवाद की जो चरम प्रकाष्ठा थी वो Parsons थे। क्या होता है संरचनात्मक प्रकार्यवाद? जैसे कोई भी चीज़ होती है उसकी स्ट्रक्चर होती है और प्रत्येक स्ट्रक्चर के जो अंग होते हैं उनका कोई ना कोई योगदान होता है, तो उस योगदान को ही प्रकार्य कहते हैं। जैसे कि टेबल तो हमारे सब घरों में होती है, टेबल के चार पाए होते हैं और ऊपर एक फट्टा होता है। तो ये चार पाए और ये फट्टा, ये टेबल की स्ट्रक्चर हो गई, तो इसको तो हम बोल देंगे संरचनात्मक। प्रकार्यवाद क्या होता है कि इन चार पायों का और उस फट्टे का अलग-अलग रोल है। अगर मान लेते हैं कभी किसी जो पाया है उसका आकार, उसकी लंबाई है वो कम या ज़्यादा हो जाती है, तो क्या होता है वो पूरी टेबल को प्रभावित करता है। तो इसे ही प्रकार्यवाद कहते हैं कि समाज के विभिन्न अंग एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, अगर एक में कहीं कोई परेशानी आती है तो उसका प्रभाव सभी पर पड़ेगा। तो जब टेबल का एक पाया छोटा हो जाता है तो हम फिर उसको एडजस्ट करने में लग जाते हैं, यानी उसका प्रभाव पूरी टेबल पर पड़ रहा है। तो प्रकार्यवाद की चरम प्रकाष्ठा थी वो Parsons थे और इन्होंने जो कुछ लिखा है वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा रिलेटेड है। हम इनके सामाजिक क्रिया के सिद्धांत को सामाजिक व्यवस्था के सिद्धांत से अलग नहीं कर सकते। हमको ये सबको अलग अलग करके हम नहीं समझ सकते, हम इनको एक साथ ही समझ सकते हैं। यानी मेज़ के एक पाव को हम निकाल दें, फिर अगर हम मेज़ या टेबल की समझने का प्रयास करेंगे तो नहीं कर पाएंगे। तो यही काम है वो Parsons ने किया है। तो इनकी जितनी भी थियरी है वो एक दूसरे से गहरे संबंधित है, इसलिए Parsons को समझना थोड़ा सा मुश्किल है। इन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी, बहुत सारी अवधारणाएं दी और प्रत्येक की बहुत विस्तृत व्याख्या की है।
तो इसलिए इनको samajshastra यह सिद्धांतवेत्ता कहा जाता है। इन्होंने बहुत सिद्धांत दिए, उन्होंने प्रत्येक चीज को सूक्ष्म तरीके से छूने का प्रयास किया है। अगर इनकी स्कूल कॉलेजिंग शिक्षा की बात करें तो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से हुए हैं और इन्होंने अपना शोध कार्य पीएचडी है वो हेडलबर्ग विश्वविद्यालय जर्मनी से किया है। कहाँ से किया है? जर्मनी से इन्होंने शोध कार्य किया। तो जर्मनी में मैक्स वेबर का प्रभाव था वो बहुत ज्यादा था। मैक्स वेबर की मृत्यु है वो Tolcott Parsons के पहुंचने से पहले हो चुकी थी, लेकिन उनका प्रभाव बहुत ज्यादा रहा और इनकी कृतियों से, इनकी किताबों से ये अत्यधिक प्रभावित हुए और बाद में इन्होंने मैक्स वेबर की कई किताबों का अंग्रेजी में अनुवाद किया। इन्होंने मेलोवंस्की के साथ मिलकर आदिवासियों पे कार्य किया और उसके बाद में उन्होंने आजीवन हार्वर्ड विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य किया। और जो प्रमुख समाजशास्त्री हैं जैसे किंग्सले डेविस है, बिलबर्ट मूर है, रॉबर्ट के मर्टन है, ये इनके शिष्य थे। तो प्रकार्यवाद का प्रभाव इन पे भी पड़ा। उन्नीस सौ उनचास में ये अमेरिकी समाजशास्त्रीय परिषद के अध्यक्ष चुने गए थे। प्रकार्यवादी हैं, साथ में प्रकार्यवादी होता है उसको क्या माना जाता है? पूंजीवादी समर्थक माना जाता है। तो उनको पूंजीवादी समर्थक माना जाता है, यानी ये यथास्थितिवादी थे, यथास्थिति को बनाए रखना चाहते थे, इसलिए मार्क्सवादी है वो इनकी आलोचना करते हैं। बाद में इनके बाद में प्रकार्यवाद का पतन शुरू हो गया था और नव प्रकार्यवाद प्रारंभ हो गया था। तो इन्होंने दुर्खिम से, मैक्स वेबर से, कार्ल मार्क्स से, परेटो से प्रभावित होकर उनके विचारों को एक साथ लाते हुए अपना सामाजिक क्रिया का सिद्धांत है वो प्रस्तुत किया। कौन सा सिद्धांत प्रस्तुत किया? सामाजिक क्रिया का सिद्धांत प्रस्तुत किया अपनी पहली पुस्तक। इनकी पहली पुस्तक कौन है? The structure of social action, उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर ये इनकी पुस्तक आती है। तो इसमें ये अपने से पूर्ववर्ती जितने भी प्रकार्यवादी हैं उन सब का अध्ययन करते हैं और उनके सबको विचारों को समन्वित करते हुए और उनको साथ में नकारते हुए भी, क्योंकि इससे पहले प्रकार्यवाद में उपयोगितावाद, प्रत्यक्षवाद, आदर्शवाद, ये सामाजिक क्रियाओं में इनका उपयोग होता था। तो एक एक करके इनको सबको नकार दिया कि नहीं, उपयोगितावाद के आधार पे हम केवल सामाजिक क्रिया नहीं करते हैं, ना ही केवल प्रत्यक्षवाद के आधार पे करते हैं। तो इन सबको नकार कर अपना स्वैच्छिक क्रिया सिद्धांत प्रस्तुत किया। कौन सा सिद्धांत प्रस्तुत किया? स्वैच्छिक क्रिया सिद्धांत, वॉलंटरी थियरी ऑफ एक्शन। इसको स्वैच्छिक या ऐच्छिक क्रिया सिद्धांत क्यों कहते हैं? क्योंकि कर्ता के पास कई विकल्प उपलब्ध होते हैं, उनमें से वो उचित का चयन करता है, जो उसको उचित लगता है, जो इसकी इच्छा होती है उसका वो उपयोग करता है। तो इसलिए इसको स्वैच्छिक क्रिया सिद्धांत भी कहा जाता है। सामाजिक क्रिया क्या है?
सामाजिक क्रिया का वर्णन है, इससे पहले दो लोग और कर चुके थे। एक मैक्स वेबर ने किया। मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया के कितने प्रकार बताए थे? चार प्रकार बताए थे। अभी हम इन पे इनका तुलनात्मक है वो करेंगे कि किस प्रकार से अलग अलग क्रिया इन्होंने बताई है। तो ये मैक्स वेबर और इससे पहले प्लेटो भी सामाजिक क्रिया सिद्धांत है वो दे चुके थे 1935 के अंदर। तो उनसे भिन्न इन्होंने थोड़ा सा अपना सामाजिक क्रिया का सिद्धांत दिया है। तो वो क्या कहते हैं, कोई भी गतिविधि, कोई भी गतिविधि, कोई भी एक्टिविटी जो जिसका उद्देश्य होता है, जिसका उद्देश्य है किसी लक्ष्य को पाना होता है, जिसका उद्देश्य क्या होता है, किसी लक्ष्य को पाना होता है, तो उसे हम सामाजिक क्रिया कहते हैं। भी कोई भी एक्टिविटी है अगर उसका कोई लक्ष्य है, वो उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए की जा रही है, तो उसे हम सामाजिक क्रिया कह सकते हैं, ऐसा पार्सन्स ने कहा। यानी जब गतिशीलता में लक्ष्य आ जाता है, गतिशीलता के अंदर लक्ष्य आ जाता है, तो वो सामाजिक क्रिया बन जाती है। अगर वैसे ही कोई एक्टिविटी हो रही है, उसका कोई लक्ष्य नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है, तो फिर वो सामाजिक क्रिया की श्रेणी में नहीं आएगी। तो सामाजिक क्रिया को अगर हम इस एक सूत्र में कहेंगे तो ये हो जाएगा सामाजिक क्रिया। गतिविधि करेंगे तो गतिविधि में एनर्जी तो लगेगी, ऊर्जा लगेगी, एक्टिविटी में एनर्जी तो होती होती है, तो एक्टिविटी, एनर्जी और उसमें जब लक्ष्य आ जाता है तो उसे पार्सन्स ने सामाजिक क्रिया कहा है। तो इस प्रकार हम अकेले व्यक्ति की क्रिया को भी सामाजिक क्रिया कह सकते हैं पार्सन्स के अनुसार। क्या है सामाजिक क्रिया? मनुष्य का चेतना युक्त, चेतना युक्त यानी वो जो कोई कार्य कर रहा है, उद्देश्य को प्राप्त करने का कर रहा है, तो वो चेतन रूप से कर रहा है, वो ऑटोमेटिक नहीं हो रहा है, वो अवचेतन रूप से नहीं हो रहा है, वो क्या हो रहा है, चेतन रूप से हो रहा है। तो मनुष्य का कोई भी व्यवहार जो चेतनापूर्ण है उसमें कर्ता, परिस्थिति एवं अभिप्रेरणा। अगर हम सामाजिक क्रिया के तत्वों की बात करें तो सामाजिक क्रिया के तत्व तीन तत्व इन्होंने बताए हैं। नंबर एक कर्ता, नंबर दो परिस्थिति और नंबर तीन अभिप्रेरणाएं। तो ये तीनों शामिल होती है उस व्यवहार में, तो उसे हम क्या कहते हैं, सामाजिक क्रिया कहते हैं। एक व्यक्ति भी क्रिया कर सकता है और पार्सन्स ने जो एक से अधिक व्यक्तियों के द्वारा क्रिया की जाती है उससे सामूहिकता कहा है। क्या कहा है? सामूहिकता कहा है। अब क्या होता है, ये चार तत्व, तीन तत्व कौन कौन से हैं? कर्ता। जैसे एग्जाम्पल दें कि आप अभी किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, नेट की, एमपीपीजीटी की, यूपी पीजीटी की या असिस्टेंट प्रोफेसर की, सेट की, किसी की भी आप तैयारी कर रहे हैं, तो आपकी क्या है, इच्छा होती है, आपका लक्ष्य क्या हो गया, ये फाइट करना है। अब इससे क्या हो गया, आपकी इच्छा होती है पढ़ने की, और फिर क्या होता है, आप यूट्यूब पे जाके samajshastra की क्लास देख रहे हो, तो ये क्या होगी, ये सामाजिक क्रिया हो गई। तो इसमें तीन चीजें आ गई, कर्ता आप हो, परिस्थिति क्या है, परिस्थिति अगर आप ऑफलाइन पढ़ते हो तो वो क्लास आपकी परिस्थिति हो जाएगी, कंडीशन हो जाएगी। अब क्या है, जो मोबाइल है आपका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, वो क्या है, परिस्थिति का निर्माण कर रहा है। और आपकी अभिप्रेरणा क्या है, आपके पीछे इसका मोटिव क्या है, आपको मोटिवेशन कहां से मिल रहा है, यही हमें ये एग्जाम क्लियर करना है। तो ये तीन चीजें जरूरी है सामाजिक क्रिया के लिए, कर्ता यानी एक्टर, कंडीशन एंड मोटिवेशन। अब मोटिवेशन तीन प्रकार के होते हैं, जो हम क्रिया करते हैं मोटिवेशन उसके पीछे होता है। तो तीन प्रकार के मोटिवेशन की चर्चा है वो Parsons ने की है। कितने प्रकार की मोटिवेशन की? तीन प्रकार की। हम कोई क्रिया क्यों करेंगे, या तो हम किसी से अगर झगड़ा करते हैं तो, या किसी से ईर्ष्या करते हैं, मेहनत करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उसके पीछे अभिप्रेरणाएं होती है, मोटिवेशन होती है। तीन प्रकार के मोटिवेशन Parsons ने बताए हैं। एक सौंदर्यात्मक, इसका संबंध व्यक्तियों की मनोवृत्ति से होता है। हम कोई क्रिया करते हैं तो प्रेम से या क्रोध से प्रेरित होकर करते हैं, ईर्ष्या से, तो वो सौंदर्यात्मक अभिप्रेरणा होगी। एक होता है संघात्मक, यानी संज्ञाओं का ज्ञान, किसी चीज का हमें ज्ञान होना, तो सूचना के आधार पे, जैसे कोई मनोवृत्ति हो गई उसके आधार पे हम साधनों को ढूंढते हैं भी कोई एक, जैसे आप अभी ये वीडियोस देख रहे हो, क्यों देख रहे हो, आपके पीछे इसके मोटिवेशन क्या है? मोटिवेशन ये है कि हमें कंपटीशन फाइट करना है। अब क्या करते हो आप, साधन ढूंढ रहे हो, साधनों का ज्ञान प्राप्त कर रहे हो कि कहां कहां से, किस किस पुस्तक से, किस किस चैनल से, किस किस कोचिंग सेंटर से ये साधन मुझे उपलब्ध हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं? साधन उपलब्ध हो सकते हैं। तो ये संज्ञात्मक अभिप्रेरणा हो गई। और फिर क्या होता है कि मूल्यांकनात्मक होता है, हम मूल्यांकन करते हैं। हम क्या करते हैं? मूल्यांकन करते हैं कि कौन सा सही है, कौन सा सही नहीं है, इनके बीच में तुलना करके जो अधिकतम संतुष्टि प्रदान करता है उसका चयन हम करते हैं। तो ये एक दूसरे से मिले हुए हैं। तो क्या हो गया, जब लक्ष्य प्राप्ति के लिए वस्तु की ओर बढ़ते हैं तो उसका हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, तब हमें राग द्वेष या उससे मूल्यांकन उसका हम करते हैं, और तीनों मिलकर सामाजिक क्रिया को पूर्ण बनाते हैं। क्या करते हैं? तीनों मिलकर सामाजिक क्रिया को, तीनों मोटिवेशन होते हैं, तब सामाजिक क्रिया पूर्ण होती है। तो इसे मूल्य मतैक्य का सिद्धांत भी कहते हैं, यानी अब हमारा जो टारगेट था वो एक हो गया है, सारी तीनों चीजें हैं वो अब एक हो गई है, उनमें किसी प्रकार का अब द्वंद्व नहीं बचा है। सामाजिक क्रिया के प्रकार, तो सामाजिक क्रिया के लिए तीन बातें आवश्यक बताई, तीन तत्व बताए, कर्ता, परिस्थिति और मोटिवेशन। फिर मोटिवेशन कितने होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, और उन मोटिवेशन से प्रेरित जो क्रियाएं होती है वो भी तीन प्रकार की होती है। तो पार्सन्स ने कुल तीन प्रकार की सामाजिक क्रियाओं की चर्चा की। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। मैक्स वेबर ने कितने प्रकार की क्रिया बताई थी? चार प्रकार की क्रिया बताई थी। और प्लेटो ने कितने प्रकार की क्रिया बताई थी? दो प्रकार की क्रिया बताई थी। अब क्या है, क्रिया तो वही है, व्यक्ति की क्रियाएं तो वही है, लेकिन उनका कुछ ने वर्गीकरण अधिक कर दिया, कुछ ने कम किया। प्लेटो ने दो बताई, तार्किक और अतार्किक क्रिया। तीनों ने तार्किक क्रिया की बात की है, तीनों ने तार्किक क्रिया की तो बात की है, तो प्लेटो ने तो सिर्फ तार्किक और अतार्किक यानी इन दो को अतार्किक में शामिल कर लिया। और मैक्स वेबर ने कितने प्रकार की क्रियाएं बताई? चार प्रकार की क्रियाएं बताई उन्होंने, तार्किक और फिर उसके बाद मूल्यांकन क्रिया, फिर भावनात्मक क्रिया, फिर परंपरागत क्रिया। क्या किया? फिर परंपरागत क्रिया। परंपरागत क्रिया को इन्होंने किसमें शामिल कर लिया? इसमें उन्होंने नैतिक क्रिया में शामिल कर लिया। तो पार्सन्स है वो तीन प्रकार की सामाजिक क्रियाओं की बात करते हैं, नैमित्तिक, साधनात्मक क्रिया और अंग्रेजी का जो इसका शब्दावली है वो याद जरूर करना, क्योंकि हिंदी के अंदर इसका जो मीनिंग है वो हो सकता है कुछ नया ही निकल के आ जाए। इंस्ट्रूमेंटल एक्शन, तार्किक क्रिया, यानी हम अपने लक्ष्य को पाने के लिए सही साधनों का प्रयोग करते हैं, तो वो तार्किक क्रिया है। मुख्य रूप से आर्थिक क्रियाएं बताई है प्लेटो ने, कल हमने पढ़ा था। आगे है अभिव्यंजनात्मक क्रिया, एक्सप्रेटिव, भावनात्मक क्रिया। तो प्रेम, द्वेष, ईर्ष्या, संतुष्टि, इन सबसे जो प्रेरित क्रिया होती है उसे पार्सन्स ने भावनात्मक या अभिव्यंजनात्मक क्रिया कहा है। एक्सप्रेटिव, हमारे जो एक्सप्रेशन है उनसे जो क्रियाएं होती है। आगे है नैतिक क्रिया, मोरल क्रिया। कौन सी क्रिया? मोरल एक्शन या नैतिक क्रिया, जो नैतिकता से जुड़ी हुई बातें हैं, दया है, ईमानदारी है, सत्यता है, ये सब क्या है? नैतिक क्रिया है। और जो परंपरागत क्रिया थी किसकी?
मैक्स वेबर की, वो इसमें शामिल कर लिया कि बड़ों का आदर करना चाहिए। तो वो उन्होंने क्या किया, इसके लिए पैर छूते हैं, तो उन्होंने क्या किया, उसको अलग से विभाजित कर दिया। इन्होंने क्या कहा कि नहीं, ये भी एक नैतिकता ही है कि हम बड़ों का सम्मान करें। तो ये अंतर है तीनों की सोशल थियरी के अंदर, एक्शन के अंदर। सामाजिक क्रिया करने के लिए व्यक्ति स्वतंत्र नहीं होता है। उन्होंने क्या कहा था, स्वैच्छिक क्रिया सिद्धांत कहते हैं। ये क्या कहते हैं कि इनके क्रिया सिद्धांत को क्या कहते हैं, स्वैच्छिक क्रिया सिद्धांत कहते हैं। लेकिन साथ में ये कहते हैं कि नहीं, व्यक्ति पूर्णतया स्वतंत्र नहीं होता है। सामाजिक क्रिया के लिए वो मूल्यों द्वारा निर्धारित, मूल्यों के द्वारा कुछ निर्धारित जो व्यवस्था है उसके तहत वो सामाजिक क्रिया करता है। तो इन्होंने तीन प्रकार के सामाजिक मूल्य बताए। कितने प्रकार के सामाजिक मूल्य बताए? तीन प्रकार के सामाजिक मूल्य बताए जिनसे प्रेरित होकर सामाजिक क्रिया की जाती है। एक संज्ञात्मक मूल्य, सौंदर्यात्मक मूल्य और नैतिक मूल्य। और साथ में इन्होंने एक शब्द और जोड़ा है, ईगो एवं अल्टर। ईगो, ईगो किसे कहते हैं? पारसंस ईगो कहते हैं कर्ता को, एक्टर को। और तो जो करता है उसको ईगो कह दिया, अल्टर यानी जो सुनने वाला है। अब यहां पे जो अपने बीच में सामाजिक क्रिया हो रही है उसमें मैं करता हूं, एक्टर हूं, और पारसंस की भाषा में ईगो हूं। और आप क्या है पारसंस की भाषा में, आप मुझे सुन रहे हैं तो आप क्या है, अल्टर हैं। क्या है? अल्टर हैं, दूसरे हैं। तो ये ईगो और अल्टर की बात है वो पारसंस ने की है। तो ये सामाजिक क्रिया का सिद्धांत है वो अपना कंप्लीट हो गया। अब है सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत। किसका सिद्धांत? सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत, social system. Social system जब इनकी किताबों की चर्चा करेंगे तब इस नाम से इन्होंने इसको कई बार क्या लिखा जाता है, सामाजिक प्रणाली, लेकिन एक ही आएगा अंग्रेजी में social system, theory of social system. तो व्यवस्था क्या होती है, किसे कहते हैं व्यवस्था? तो व्यवस्था है कई तत्वों के बीच पाए जाने वाले प्रतिमानित संबंधों से, प्रतिमानित यानी जो परंपराओं के या मानकों के द्वारा निर्धारित संबंध होते हैं तो उनको व्यवस्था कहते हैं। पारसंस ने तीन प्रकार की व्यवस्थाओं की बात की। कितने प्रकार की व्यवस्थाओं की बात की है? तीन प्रकार की व्यवस्थाओं की बात की है, सामाजिक व्यवस्था, सांस्कृतिक व्यवस्था और व्यक्तित्व व्यवस्था।
Social culture and personality system. तो सामाजिक व्यवस्था है वो सांस्कृतिक व्यवस्था के अधीन होती है। किसके अधीन होती है? सामाजिक व्यवस्था सांस्कृतिक व्यवस्था के अधीन होती है, क्योंकि संस्कृति के दो पार्ट होते हैं, भौतिक और अभौतिक। तो सांस्कृतिक व्यवस्था है उसके केवल अभौतिक पक्ष में ही सामाजिक व्यवस्था आएगी, भौतिक पक्ष तो यानी संस्कृति बड़ी होगी, समाज उसके अंतर्गत एक छोटी इकाई हो जाती है। कई बार ये भी प्रश्न है वो एक दो बार पूछा गया है। तो क्या होता है, ये तीनों अलग अलग क्या है? सामाजिक व्यवस्था किन से बनती है? सामाजिक व्यवस्था बनती है एक से अधिक व्यक्तियों की निरंतर अंतःक्रियाओं से। निरंतर अंतःक्रियाओं से सामाजिक व्यवस्था बनती है। मूल्य, विश्वास, प्रतीक, इनसे सांस्कृतिक व्यवस्था बनती है। और मनुष्य की मनोदशाओं को जो अभिप्रेरणाएं होती है, मनोभावों के पीछे जो अभिप्रेरणाएं होती है, उनसे हमारा व्यक्तित्व बनता है। और इनको क्या कहा है? व्यक्तित्व व्यवस्था का है, पर्सनैलिटी का जिक्र भी अपनी वो किताबों में बार बार करते हैं। तो ये तीनों व्यवस्थाएं हैं वो एक दूसरे से पृथक नहीं है, अलग अलग नहीं है, ये तीनों भी मिले हुए हैं। ये तीन पाए हैं, ये तीन पाए हैं और उनके ऊपर एक क्या है, थाल बना हुआ है। तो ये कुछ भी अलग नहीं है। प्रकार्यवादी की जब हम बात करते हैं, यही प्रकार्यवाद की विशेषता है कि कुछ भी अलग नहीं है, सब एक दूसरे से संबंधित है। अब इनका है AGIL मॉडल। सामाजिक व्यवस्था या सामाजिक प्रणाली को इन्होंने स्पष्ट करने के लिए चार प्रकार की प्रकार्यात्मक आवश्यकताएं बताई। भी कोई भी सामाजिक व्यवस्था है, कोई भी सामाजिक व्यवस्था या प्रणाली वो तभी तक जीवित रहेगी, तब तक वो चलेगी जब इन चार आवश्यकताओं को अगर वो पूरा करती है। तो इसको इन्होंने क्या कहा है, पूर्व प्रकार्यात्मक आवश्यकताएं। किसी भी सामाजिक व्यवस्था की social system को अगर निरंतर चलना है तो ये चार आवश्यकताएं पूर्ति इनको करनी पड़ेगी। इसको इन्होंने क्या कहा है, AGIL model, A G I L. A का मतलब क्या होता है, अडेप्शन यानी अनुकूलन, ये सबसे पहले आता है, अनुकूलन सबसे पहले आता है। डार्विनवाद भी, डार्विन भी क्या कहते हैं कि जिन्होंने पर्यावरण के साथ अनुकूलन किया वो जिंदा रहे, और जिन्होंने पर्यावरण के साथ अनुकूलन नहीं किया वो खत्म हो गए। जैसे डायनासोर की वो बात करते हैं, जैसे जिराफ ने धीरे धीरे किस प्रकार से अपना अनुकूलन करके उसका विकास हुआ। तो ये पहली शर्त है अडेप्शन और अनुकूलन।
तो अनुकूलन किसके साथ करना पड़ता है? भौतिक पर्यावरण के साथ अनुकूलन करना पड़ता है। किसके लिए? सामाजिक संरचना के अस्तित्व और उसके संचालन के लिए, क्योंकि भौतिक पर्यावरण से ही हमें क्या मिलता है? भोजन, वस्त्र, आवास मिलते हैं। तो आवास, भोजन, वस्त्र हमें नहीं मिलेंगे तो कोई भी सामाजिक व्यवस्था है वो समाप्त हो जाएगी, चल नहीं पाएगी। तो इसलिए अनुकूलन को पर्यावरण के साथ जोड़ा गया है और ये यहीं से आर्थिक क्रियाओं का निर्धारण होता है। भोजन, वस्त्र और आवास से ही आर्थिक क्रियाओं का निर्धारण होता है। तो अनुकूलन को इसने किसके साथ जोड़ा है? अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ा है, आर्थिक क्रियाओं के साथ जोड़ा है। तो ये AGIL मॉडल का पहला जो आवश्यकता है वो बताई है अनुकूलन की। दूसरा है गोल अटेनमेंट। गोल अटेनमेंट यानी लक्ष्य निर्धारण। क्या है? लक्ष्य निर्धारण। और फिर क्या है? इंटरगेशन। इंटरगेशन यानी एकीकरण। क्या है? एकीकरण। और फिर उसके बाद में क्या आता है? लेटेंसी यानी प्रतिमान रक्षण। क्या है? प्रतिमान रक्षण। तो अनुकूलन के बारे में हम पढ़ चुके हैं, ये अर्थव्यवस्था से, आर्थिक क्रियाओं से संबंधित है, भौतिक पर्यावरण के साथ ये किया जाता है। दूसरा है लक्ष्य निर्धारण। जब अनुकूलन हो गया, हमें मूलभूत आवश्यकताओं की हमारी पूर्ति हो गई, फिर क्या होता है? लक्ष्य निर्धारण होता है, गोल अटेनमेंट होता है। तो क्या होता है, जब सामाजिक व्यवस्था विकसित हो जाती है धीरे धीरे, तब क्या होता है, जो संसाधन उपलब्ध होते हैं, जो संसाधन उपलब्ध होते हैं उनके आधार पे लक्ष्यों का निर्धारण होता है। किनका निर्धारण होता है? लक्ष्यों का निर्धारण होता है सामाजिक व्यवस्था में, और उनको सामाजिक व्यवस्था को संगठित किया जाता है। तो संगठित करने का कार्य कौन किया करता है? कौन करता है? उसको कहते हैं हम राजनीतिक व्यवस्था। कौन करता है संगठित करने का कार्य? लक्ष्य निर्धारित किनके द्वारा होते हैं? राजनीतिक व्यवस्था के द्वारा होते हैं। राजा है, ये राज्य है और ये राजा है, तो ये अपने राज्य के अंदर लक्ष्य निर्धारित करेगा, बताएगा कि क्या-क्या करना है और वहां किस प्रकार से वो अपनी जो प्रजा है उनको संगठित करता है। आजकल लोकतंत्र आ गया है तो वही बात है। तो लक्ष्य निर्धारण का कार्य है वो राजनीतिक व्यवस्था द्वारा किया जाता है, अनुकूलन का कार्य आर्थिक व्यवस्था के द्वारा किया जाता है। तो लक्ष्य निर्धारित कर लिए, अनुकूलन हो गया, फिर बात आती है एकीकरण की। क्या किसकी आती है? एकीकरण की, क्योंकि सामाजिक व्यवस्था को एकजुट रखना जरूरी है। जैसे भारत एक सामाजिक इकाई, सॉरी राजनीतिक इकाई हो गई, तो सब कुछ इस स्टेज पे तो निकल चुके हैं, हम अनुकूलन कर चुके हैं, हमारे लक्ष्य निर्धारित हो गए हैं कि भारत को हमें आगे तक ले जाना है। राजनीतिक व्यवस्था ने हमें ये एक लक्ष्य निर्धारित कर दिया कि भारत को विश्व की सबसे बड़ी ताकत बनाना है। इसके लिए क्या जरूरी है? इसके लिए एकीकरण जरूरी है। किसी भी सामाजिक व्यवस्था के अंदर अगर लोग आपस में लड़ते झगड़ते रहे, अगर उनके बीच में आपसी समन्वय नहीं हुआ, तालमेल स्थापित नहीं होगा, तो वो सब समाप्त हो जाएंगे। तो क्या होता है, तो आंतरिक समन्वय तालमेल स्थापित करने के लिए, संघर्षों का समाधान करने के लिए एकीकरण है वो बहुत जरूरी है। ये कार्य, एकीकरण का कार्य कौन करता है? धर्म करता है। अगर धर्म बहुत ज्यादा हो जाते हैं तो फिर ये कानून करता है, विश्वास। तो ये न्यायिक व्यवस्था, धर्म कानून के द्वारा एकीकरण होता है। फिर आता है प्रतिमान रक्षण। एकीकरण को बनाए रखना भी तो जरूरी है ना। एक बार हमने एकता स्थापित कर दी, हो सकता है बाद में दोबारा टूट जाए, तो उसका प्रतिमान रक्षण भी जरूरी है, लेटेंसी भी जरूरी है। तो सामाजिक व्यवस्था की निरंतरता के लिए, निरंतर उसको चलाने के लिए, उसको स्थायित्व प्रदान करने के लिए प्रतिमान रक्षण जरूरी है। जो मूल्य हैं उनकी रक्षा जरूरी है। तो जो धर्म, कानून, विश्वास के द्वारा एकीकरण स्थापित किया गया है उनको बनाए रखना जरूरी है। तो शिक्षा के माध्यम से, धर्म के माध्यम से, परिवार के माध्यम से क्या किया जाता है? परिवार सॉरी प्रतिमान रक्षण किया जाता है। तो ये हमारा एगिल सिद्धांत हो गया। आगे है सामाजिक संतुलन की क्रियाएं। तो उन्होंने ये चार प्रकार्यात्मक आवश्यकताएं तो बता दी, लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि सामाजिक व्यवस्था में संतुलन के लिए दो क्रियाएं निरंतर क्रियाशील रहती है। दो प्रकार की क्रियाएं निरंतर क्रियाशील रहती है सामाजिक व्यवस्था में संतुलन स्थापित करने के लिए। नंबर एक, समाजीकरण। क्या होता है समाजीकरण? समाज के रीति रिवाजों को सीखना, एक नवजात शिशु को एक सामाजिक प्राणी बनाना, यानी सामाजिक मूल्यों को आंतरिकृत कराना। हम जब कहीं मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे से आगे से गुजरते हैं, हमारा सर झुक जाता है। क्यों झुक जाता है? ये कहाँ से सीखा हमने? या जो भी उनकी अलग-अलग धार्मिक परंपराएं हैं वो हम करने लगते हैं, क्यों करने लगते हैं? ये सब हमने समाजीकरण के कारण सीखा है। यानी सामाजिक मूल्यों को आंतरिकृत करवा के व्यक्तित्व प्रदान करती है, इससे सामाजिक संतुलन बना रहता है, सब लोग एक जैसा सोचते हैं।
समाजीकरण में दो संस्थाएं महत्वपूर्ण होती है, एक प्राथमिक संस्थाएं और द्वितीयक संस्थाएं। प्राथमिक और द्वितीयक संस्थाएं। प्राथमिक में कौन कौन से आ जाते हैं? परिवार है, विवाह है, नातेदारी है, पड़ोस है, ये सब प्राथमिक संस्थाओं में आ जाते हैं। तो परिवार को इन्होंने क्या कहा था? व्यक्तित्व निर्माण के उत्पादन का कारखाना। क्या कहा? परिवार को पार्सन्स ने, प्राथमिक संस्था को पार्सन्स ने क्या कहा? व्यक्तित्व निर्माण करने वाले कारखाने, फैक्ट्री है ये, किसकी? पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की। तो फैक्ट्री का है परिवार को, किसकी? व्यक्तित्व निर्माण की, व्यक्तित्व डेवलपमेंट की। दूसरा इन्होंने कहा है कि सामाजिक संस्थाएं, धीरे धीरे सामाजिक संस्थाएं, तो सामाजिक संस्था किसे कहते हैं? सामाजिक संस्था की अवधारणा भी पार्सन्स ने दी है। किसने दी है? पार्सन्स ने। समाज द्वितीयक संस्था, सॉरी, द्वितीयक संस्था की अवधारणा किसने दी है? पार्सन्स ने दी है। यानी प्राथमिक संस्थाओं के कार्य जब द्वितीयक संस्थाएं करने लगती है तो उसे अन्य संस्थाएं करने लगती है तो उनको द्वितीयक संस्थाएं कहते हैं। जैसे कि क्रेच है, पहले बच्चों को पालन पोषण का कार्य कौन करता था? परिवार करता था। अब क्या होता है, बड़े बड़े नगरों के अंदर माता पिता दोनों आर्थिक क्रियाओं में चले जाते हैं तो घर पे बच्चों को संभालने वाला कोई नहीं होता है, तो वो क्रेच में छोड़ जाते हैं। इसी प्रकार से भारत के अंदर लिंगानुपात बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो रहा है, तो इसके लिए क्या होता है कि पुरुषों की यौन संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए वेश्यालयों की कुछ देशों के अंदर तो कानूनी स्वीकृति भी प्राप्त है, तो ये वेश्यालय भी क्या हो जाएंगे, द्वितीयक संस्थाएं हो जाएगी। तो इनको क्या कहा है पार्सन्स ने? समाज का सेफ्टी वाल्व। क्या कहा है द्वितीयक संस्थाओं को? समाज का सेफ्टी वाल्व कहा है। तो एक तो समाजीकरण हो गया, दूसरा है सामाजिक नियंत्रण। व्यक्ति को तो समाज के अनुकूल बना दिया, लेकिन उसको बराबर उसकी नियंत्रित रखना उसको जरूरी होता है। बच्चे को हम कई बार सुधार देते हैं, लेकिन टाइम टाइम पे डोज देना भी जरूरी होता है। तो एक बार तो अच्छा बना दिया, लेकिन निरंतर क्या करते हैं, सामाजिक नियंत्रण है वो जरूरी होता है। तो विचलनकारी व्यवहार को, यानी वो गड़बड़ ना हो जाए उसके अंदर, तो उसको प्रोत्साहित करने के लिए, उसको रोकने के लिए सामाजिक नियंत्रण की व्यवस्था की जाती है। तो सामाजिक नियंत्रण के दो प्रकार बताए थे, एक औपचारिक और एक अनौपचारिक। लेकिन पार्सन्स ने तीन प्रकार बताए हैं। तीन प्रकारों से सामाजिक नियंत्रण किया जाता है, अनुनय, अवरोधन, पृथककरण। पहले तो उससे अनुनय प्रार्थना की जाती है कि हे प्रभु आप ऐसा ना करें, समाज के नियमों में इससे बाधा उत्पन्न होती है। जैसे कोई अगर रास्ते में से जा रहा होता है या कुछ अजीब प्रकार की हरकत कर रहा होता है या तेज आवाज में कोई डेक भी बजा रहा होगा तो इससे अनुरोध किया जाता है। फिर क्या किया जाता है? अवरोधन किया जाता है, उसको रोका जाता है कि नहीं, आप बहुत बर्दाश्त से बाहर हो गया, अब आप ऐसा नहीं कर सकते। जैसे गाली गलौज किया तो उसको रोक लिया, फिर वो नहीं रुकता है तो फिर उसको रोका जाता है, अवरोध उसमें उत्पन्न किया जाता है, उस पर कानूनी कार्रवाई की जाती है, और फिर भी अगर वो नहीं रुकता है तो उसका पृथक्करण कर दिया जाता है, उसको जेल के अंदर डाल दिया जाता है। तो ये तीन संतुलन की, सॉरी, सामाजिक नियंत्रण के प्रकार हैं, वो किसने बताए? पारसन्स ने बताए हैं। अब आगे है प्रतिमान चर, पेटर्न वेरिएबल्स। पेटर्न वेरिएबल्स क्या होता है? प्रतिमान या व्यवहार क्या होता है? तो प्रतिमान क्या होते हैं? तरीके होते हैं किसके? व्यवहार के। प्रतिमान पे हम चर्चा बहुत कर चुके हैं, तो प्रतिमान को अलग से कुछ बताने की जरूरत नहीं है। प्रतिमान चर क्या होती है? चर बहुत सारे ऑप्शन हमें हो सकते हैं। तो कर्ता के सामने क्रिया के चयन के कई ऑप्शन होते हैं। क्या होते हैं? कर्ता जब क्रिया करता है, जैसे आपके पास अभी आप कोई क्रिया करते हो तो आपके साथ बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। तो ये भी चैप्टर एक अलग से पारसन्स ने दिया है। कौन कौन से ऑप्शन होते हैं वो अभी हम चर्चा करेंगे। तो इन ऑप्शन को ही प्रतिमान चर कहते हैं। जैसे कि आप कपड़े पहनते हैं तो आपके पास ऑप्शन रहता है। वैसे इसकी विकल्प की बात किसने की थी? बाद में किसने की थी? मर्टन ने की। किसने की है? मर्टन ने की है। सांस्कृतिक विकल्प की अवधारणा किसने दी थी? लिंटन ने दी है। तो सामाजिक क्रियाएं, सामाजिक प्रणाली दोनों को, सामाजिक क्रिया और सामाजिक व्यवस्था दोनों अवधारणाओं को इसके माध्यम से संबंधित किया है, एकजुट किया है। किसने? पारसन्स ने। तो इसमें क्या है? कर्ता क्रिया करता समय जो ऑप्शन क्या होते हैं, दो दो ऑप्शन की अभी चर्चा हम करने वाले हैं। तो कर्ता जब क्रिया करता है तो वो हमेशा द्वंद्व, द्विविधा या संकट के अंदर होता है कि किस प्रकार से वो क्रिया करे और उससे बाहर आने का प्रयास करता है। तो ये द्वंद्व, कितने प्रकार के द्वंद्वों की बात की है पारसन्स ने? पांच प्रकार के द्वंद्व या पांच प्रकार के पेटर्न वेरिएबल्स बताए हैं, प्रतिमान चर बताए हैं। नंबर एक, भावनात्मकता बनाम भावनात्मक तटस्थता, इमोशनल या फिर इमोशनल नहीं होना है। तो हम जो भी क्रिया करते हैं, जैसे मार्केट में जाते हैं हम, तो हम क्या होते हैं? भावनात्मक तटस्थ होते हैं। क्या होते हैं? भावनात्मक रूप से तटस्थ होते हैं। हम सोच समझकर, तर्क करके अपना सामाजिक क्रिया करते हैं। लेकिन जब हमारा कोई नज़दीकी व्यक्ति होता है, अगर वो आपको नुकसान भी पहुंचा रहा होता है, तब आप क्या करते हैं? भावनात्मकता से प्रेरित होता है। एक अगर बेटा कितना भी नालायक क्यों ना हो जाए, तो माँ उसको कभी भी बुरा नहीं बताती है, उसका हमेशा साथ देती है। तो ये किस प्रकार की क्रिया होगी? भावनात्मक क्रिया होगी। अगर दूसरा करेगा तो, तो वो भावनात्मक रूप से तटस्थ होगी। इसी प्रकार से जैसे कि होते हैं, हमारा कोई नज़दीकी चला जाता है तो हम क्या होते हैं, भावनात्मक रूप से क्रिया करते हैं, एक्शन करते हैं। और अगर कोई दूसरे की मृत्यु हो जाती है, हजारों लाखों लोगों की होती है, तो हम भावनात्मक रूप से तटस्थ होकर क्रिया एक्शन करते हैं। दूसरा है बहुपक्षीय बनाम एक पक्षीय। बहुपक्षीय बनाम एक पक्षीय, जब हम क्रिया कर रहे होते हैं तब हमारे पास ऑप्शन होता है कि हम केवल एक पक्ष को नजर रखें या सभी पक्षों पे। जैसे हमारा परिवार है तो परिवार के जो हमारी एक्शन होती है वो क्या होती है, बहुपक्षीय होती है। गेमेनसाइफ्ट होता है, क्या होता है, गेमेनसॉफ्ट। गेमेनसॉफ्ट किसने की अवधारणा है? टोनीज की अवधारणा। क्या है? टोनीज की अवधारणा है। और गेसेलसॉफ्ट होता है जिनमें एक पक्ष होता है। जैसे कि इसको अगर हम समूह के आधार पर देखें, सेकेंडरी जो ग्रुप होते हैं, अगर आप कहीं काम करते हैं ऑफिस के अंदर, तो जो एक्शन होती है लोगों के साथ आपकी, वो क्या होती है, एक पक्षीय होती है। यानी हम केवल अपने काम से काम रखते हैं और उनके साथ उतना ही व्यवहार करते हैं जितना जरूरी है ऑफिस के लिए, बाकी नहीं करते हैं। परिवार के सदस्यों से ऐसा नहीं है, हम उसका आर्थिक भी ध्यान रखेंगे, उसके सामाजिक व्यवस्था का भी ध्यान रखेंगे, राजनीतिक व्यवस्था का भी ध्यान रखेंगे। तो ये बहुपक्षीय यानी गेमाइनसॉफ्ट, एक पक्षीय यानी गेसेलसॉफ्ट, बहुपक्षीय यानी प्राथमिक समूह है, एक पक्षीय यानी द्वितीयक समूह है। आगे है विशिष्टता बनाम सार्वभौमिकता। विशिष्टता बनाम सार्वभौमिकता भी जब हम दूसरे के साथ क्रिया करते हैं तो कुछ सार्वभौमिक नियम होते हैं, उसके आधार पर क्रिया करें या विशिष्टता के आधार पर कार्य करें। जैसे कि एक टीचर है, वो क्लास के अंदर 50 बच्चे हैं, तो सामान्य व्यवहार अगर सभी के साथ करता है सार्वभौमिकता का, तो वो क्या करता करेगा, किसी के साथ भेदभाव नहीं करेगा, किसी के साथ भेदभाव नहीं करेगा। तो ये क्या हो गया, सार्वभौमिक व्यवहार हो गया। अगर उसका कोई नजदीकी बच्चा है तो उसके पास ऑप्शन है कि वो उन 50 बच्चों की तरह ही उसको ट्रीट करे या फिर विशिष्ट तरीके से ट्रीट करे। उसका हो सकता है कोई प्रिय स्टूडेंट हो, कोई रिलेटिव हो, तो उसके साथ अगर वो विशेष व्यवहार करता है तो वो क्या हो जाएगा, विशिष्टता हो जाएगी। यानी उसके पास ऑप्शन है, प्रत्येक मामले में जितनी भी चीजें आई है दो दो ऑप्शन होते हैं कि हम किस प्रकार से क्रिया करते हैं।
आगे है गुण बनाम प्रदर्शन। क्या बताएं, गुण बनाम प्रदर्शन या प्रदत्त बनाम अर्जित। भी हम जो सामाजिक क्रिया करते हैं उसके प्रदत्त गुणों के आधार पर करते हैं या अर्जित गुणों के आधार पर करते हैं, किसको अधिक महत्व दिया जाता है। तो प्राचीन समाज थे वो जाति को देते हैं, प्रदत्त गुणों को देते हैं, उसके साथ इस प्रकार से एक्शन करते हैं। जैसे कोई गरीब बच्चा है, किसी के यहाँ मजदूरी करता है, तो वो क्या करेगा, उसका जो मालिक है, उसका जो बच्चा है, उसके साथ क्या करेगा, बड़े ही अजीब तरीके से व्यवहार करेगा। उसके किसके गुण के आधार पर नहीं करके क्या करेगा, उसको जो प्रदत्त परिस्थिति है उसके आधार पर करेगा। और प्रदर्शन यानी जो उसकी सामाजिक स्थिति है, प्रदत्त परिस्थिति है और गुण जो वो अचीवमेंट करता है, तो किसके आधार पे वो एक क्रिया करते हैं। हमारे पास ये ऑप्शन रहते हैं कि अगर आपका कोई साथी टीचर हो सकता है या कोई भी हो सकता है, आप उसके साथ किस प्रकार से व्यवहार करेंगे, उसके जाति के आधार पर करेंगे या उसके वर्ग के आधार पर करेंगे, उसके अचीवमेंट के आधार पर करेंगे। तो प्रदत्त गुणों के आधार पर या फिर अर्जित गुणों के आधार पर। आगे है व्यक्ति हित या स्वहित या समूह हित। भी जो सोशल एक्शन की जाती है, सामाजिक जो क्रिया करते हैं, वो हम अपने व्यक्तिगत हित के लिए करते हैं, स्वहित के लिए करते हैं या सभी के लिए करते हैं। जैसे कि कहीं आग लग गई और वहां पे 50 लोग जल रहे हैं, 50 लोग जल रहे हैं। अब आप क्या करोगे, आप किस प्रकार की क्रिया करोगे? या तो आप वहां से भाग छुटोगे, तो ये क्या हो जाएगी, ये स्वहित हो गया, ये व्यक्ति हित हो गया। या फिर आप उन 50 लोगों को बचाने के प्रयास करोगे तो वो क्या हो गया, समूह हित हो गया। इसी प्रकार से सेना अधिकारी होता है, हम जो कहानियां सुनते हैं ना कि एक हवाई जहाज, सॉरी पानी के जहाज में पानी भर रहा होता है, तो एक सेनापति क्या करता है, अपने सैनिकों को पहले बाहर निकालता है और सबसे अंत में वो निकलता है, और नहीं निकल पाता है तो वो वहीं समाप्त हो जाएगा। तो वो अगर सबको निकालता है तो वो क्या होगा, समूह हित हो गया। लेकिन वो कहेगा कि ये इनको भाड़ में जाने दो, मुझे पहले बचना है, तो वो क्या हो जाएगा, स्वहित हो जाएगा। तो ये पेटर्न वेरिएबल्स थे। अब कुछ अन्य महत्वपूर्ण चीजें जो पार्सन्स के संबंध में पूछी जाती है। पार्सन्स ने बहुत लिखा है और इसको एक वीडियो के अंदर बताना बड़ा ही मुश्किल काम है, तो हो सकता है कुछ चीजें छुट गई हो। तो जब हम इनके ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न हल करेंगे पार्सन्स के, तब उनको जरूर लेंगे, क्योंकि बहुत बड़ा उन्होंने बहुत किताबें लिखी है, बहुत सिद्धांत दिए हैं, अवधारणाएं दी, और वो एक दूसरे से मिली जुली है। अगर बहुत ज़्यादा हम रख लेंगे तो क्या हो जाएगा, अपनी भाषा में गुड़ गोबर हो जाएगा, सब कुछ मिक्स हो जाएगा, हम समझ नहीं पाएंगे। तो इसलिए एक दो सिद्धांत मैंने इनके छोड़ दिए हैं, उनको हम बाद में कभी देखेंगे। तो कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातें हैं जिन्हें से इन्होंने दिया था न्यूक्लियर फैमिली, पृथक नाभिकीय परिवार, आइसोलेटेड। तो अब तो आइसोलेटेड हम काफ़ी सुन चुके हैं, यानी अलग कर देना। तो एक ऐसी परिवार जो अपने जॉइंट फैमिली से अलग है। तो अमेरिकी परिवारों के लिए शब्दावली वो प्रयोग है वो की गई है। आईपी देसाई ने भी भारतीय परिवारों के बारे में क्या कहा था कि भारतीय परिवार संरचनात्मक रूप से एकांकी है। क्या होते हैं? संरचनात्मक रूप से एकांकी है, प्रकार्यात्मक रूप से संयुक्त है। तो यानी वो क्या होता है कि उसकी जो स्ट्रक्चर है, जैसे ये संयुक्त परिवार है, यहाँ पे चार भाई है, चारों के अलग अलग परिवार है, तो एक भाई है वो अलग हो जाता है, तो वो क्या हो गया? पृथक नाभिकीय परिवार हो गया। इसको गोल्ड थॉर्पे ने और लोकवुड ने प्राइवेट फैमिली कहा है। क्या कहा है? Private family. Private family की अवधारणा किसने दी? लोकवुड और गोल्ड थॉर्पे ने। एक है संस्थाकरण। संस्थाकरण क्या होता है कि संस्था बनने की प्रक्रिया, संस्था बनने की प्रक्रिया को संस्थाकरण कहते हैं। तो संस्थाकरण एक प्रक्रिया भी है और एक संरचना भी है, दोनों है। कौन? संस्थाकरण। इन्होंने जो अवधारणाएं दी है पार्सन्स ने, इनको भारतीय संदर्भ में परखा है, इनकी जांच की है, इनका अवलोकन किया है, इनका निरीक्षण किया है। किसने किया? वाई बी दामले ने। किसने किया? वाई बी दामले ने इनके जो क्रिया सिद्धांत को भारतीय संदर्भ में, क्रिया के जो प्रकार बताए उनको भारतीय संदर्भ में इन्होंने समझाने का प्रयास किया है। एक है क्रिया व्यवस्था सिद्धांत। क्रिया व्यवस्था सिद्धांत, सामाजिक क्रिया का सिद्धांत दिया, सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत दिया। तो इन दोनों एक दूसरे से संबंधित है। तो सामाजिक क्रिया में तीन चीजें बताई थी इन्होंने, कर्ता, परिस्थितियों, अभिप्रेरणाएं, और ये क्या है, एक दूसरे से संबंधित है तीनों की तीनों चीजें। तो इसको इन्होंने क्या कहा है? क्रिया व्यवस्था। क्या सिद्धांत का नाम दिया है? क्रिया व्यवस्था। इस पे हम, मैंने बताया ना कुछ चीजें मैं छोड़ रहा हूं अभी, तो उन पे चर्चा करेंगे। जैसे कि उन्होंने वर्गीकरण किया था सार्वभौमिक प्रदत्त, सार्वभौमिक अर्जित, चार प्रकार की संरचना बताई थी उन्होंने। पार्सन्स ने चार प्रकार की संरचना बताई थी, कौन कौन सी? सार्वभौमिक अर्जित, सार्वभौमिक प्रदत्त, विशिष्ट अर्जित, विशिष्ट प्रदत्त। तो उन पे भी हम कभी अलग से चर्चा करेंगे। एडवर्स सिल्स के साथ मिलकर उन्होंने ये क्रिया व्यवस्था सिद्धांत है वो विकसित किया है। अब एक नज़र इनकी पुस्तकों पे डाल लेते हैं कि इन्होंने कौन कौन सी पुस्तकें हैं वो लिखी है। तो कौन कौन सी पुस्तकें इन्होंने लिखी है? नंबर एक, the structure of social action. The structure of social action, सामाजिक क्रिया की संरचना। हिंदी में क्या कहेंगे? सामाजिक क्रिया की संरचना। ये इनकी पहली पुस्तक थी उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर और सबसे महत्वपूर्ण है। Essay on sociological theory, toward a general theory of action, उन्नीस सौ इक्यावन में विद सेल्स। और दूसरी इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है वो है the social system, the social system सामाजिक व्यवस्था। जो सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत है वो इसी पुस्तक में दिया उन्नीस सौ इक्यावन में, और सोशल एक्शन का सिद्धांत है वो इसमें दिया, सामाजिक व्यवस्था या सामाजिक प्रणाली। इकोनॉमी एंड सोसाइटी उन्नीस सौ छप्पन में, इकोनॉमी एंड सोसाइटी उन्नीस सौ छप्पन में स्मेल्सर के साथ मिलकर इसने लिखी, इन्होंने लिखी है। सोशल स्ट्रक्चर एंड पर्सनैलिटी, सामाजिक संरचना और व्यक्तित्व, ये उन्नीस सौ चौंसठ में भी इन्होंने ही लिखी है। आगे है sociological theory and modern society, समाजशास्त्रीय सिद्धांत एवं आधुनिक समाज, उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर लिखी है। आगे है the system of modern society, आधुनिक समाज की प्रणाली, आधुनिक समाज की व्यवस्था उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर इन्होंने लिखी है। द इवोल्यूशन ऑफ सिटीज उन्नीस सौ सतहत्तर में ये पुस्तक है वो एक ने और ने भी लिखी है। किसने लिखी है आपको अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और कोशिश करना नहीं पता तो। इवोल्यूशन ऑफ सिटीज नगरों वालों में अभी हमने पढ़ा था, और इवोल्यूशनरी एंड कंपैरेटिव प्रोस्पेक्टिव उन्नीस सौ छियासठ के अंदर। तो ये इनकी प्रमुख पुस्तकें थे। तो मैंने पूरा प्रयास किया है, फिर भी अगर कोई डाउट रह गए हैं तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से लिख सकते हैं। कल जो मैंने प्लेटो के बारे में पढ़ाया था तो उसमें एक छोटी सी मिस्टेक थी, अगर आपने कल वाला वीडियो भी देखा है, बाकी काफ़ी कुछ समझाने का प्रयास किया था लेकिन एक गलती रह गई थी। जी मोस्का द रूलिंग क्लास है, द रूलिंग क्लास पुस्तक है वो किन की है? वो मिसेल्स की बता दिया था मैंने, वो पुस्तक इनके जी मोस्का की, इनकी है जी मोस्का की। इसके लिए मुझे खेद है कि मैं वहां बताया, मैंने वहां हटा दिया है। तो जी मोस्का की है द रूलिंग क्लास, शासक वर्ग पुस्तक है जो। तो कुछ जगह क्या है कि मोस्का और मिसेल्स दोनों को एक ही समझा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, जी मोस्का ने ये पुस्तक लिखी है, तो इसके लिए मुझे खेद है। आगे से ध्यान रखेंगे कि इस प्रकार की गलती ना आई। आपने इतने प्रेम से मुझे सुना, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना।